आपको यह दिल्ली से लगनों का वीटियो बहुत ही पसंद आएगा इसमा मैंने अमनों एक्सप्रेस वे आगरा इना इनर इंग रोड और लगनों आगरा एक्सप्रेस वे कवर किया है चलिए फ्रेंड्स वीटियो एंजोई किजिए और अगर वीडियो पसंद आए तो चैनल आज की जड़नी हम कर रहे हैं नोटा से लखना हूँ तो अभी जस्ट मैंने रिफ्यूल करा लिया टैंक फुल है और डिस्टिनेशन हमारा कुछ 514 किलोमेटर है और जैसा दिल्ली की लोग नेटा की लोग समझ के होंगे मैं भी नोटा ग्रेटर नोटा एक्सप्रेस वे प पार करके फिर आप में मिलेगा आगरा लखना हो एक्सप्रेस वे तो चलिए फ्रेंट आज का जड़नी बहुत ही इच्छा होने वाला है बहुत ही मजा हैगा आपको चलिए फ्रेंट वीडियो में बने रहे हैं और मेरे साथा प्रास्ते का लूप उठाई है और बस लगव के तरफ जाना नहीं है एक किलोमेटर से ही यमुना पे चड़ जाना है और इस वे से हमें यमुना एक्सप्रेस वे के तरफ आगे बढ़ेंगे चलिए एक्सप्रेस वे होते हुए यहां से लखनाओं का सफार आप मेरे साथ कीजिए और यह सबसे लिफ्ट का लेन है ना यही पाइक का लेन है यह मुना एक्सप्रेस वे पे तो यह हमें ध्यान देते हुए चलना है बताओ यार उटाएँ क्या दिया जब यह सबसे लिए लेकिन पीछे में देख रहा था कार वाले कंब इधर आ रहें और अधर आ रहें अरे लेन फॉलो करो यह ड्राविंग फॉलो करेंगे ना एक्सप्रेस पे तो कभी कोई जोनी होगा कोई एक्सप्रेस नहीं होगा जब बाइकर्स के लिए लेन मना दिया गया है तो क्यों अभी इस लेन पर आना फिर समझ में नहीं आता है परहे लिखे लोग भी बे कोफी वाला काम करते है देखिए टू विले ने लिखा भी यह है तो एक्सप्रेस्वे पर लगभग हम लोग 13-14 km कवर कर लिया है अभी तक यह मैंने एक छी देखा है एक्सप्रेस्वे पर टॉल है लेकिन रोड अच्छी नहीं है इसके बिच-बिच में तूटा हुआ है तो आप चूचो सो एक्सुदस एक्सुवीस पर क्रूज कर रहे हो एकाएक अध्धा आ गया पॉटोल आ गया सामने तो मुझे तो लगता नहीं कोई भी वाइक का आपके रिम बचे गा यह लेफ साइड में लॉंज है जेपी लॉंज लिखा था और आगे पेट्रोल भी है जो लोग इस रूट पर पहले ट्रेवल किया है उनको पता होगा यह जो आगे पेट्रोल पंप है यह वहीं पेट्रोल पंप है जहां एक सुसाट रूपे लिटर पेट्रोल भी बिलता है अन्डाउटेडली वह एक्ट्रा प्रीमियम का ही कुछ अच्छा कुछ और रिफाइन रूप होगा लेकिन और अपना इंटेर्नेशनल एरपोर्ट जो बन रहा है जेवर में उसका प्रोजेक साइट इस साइड में है यह दिल्ली से एराउंड 75-80 km हो जाएगा यह अच्छा होगा माली दिल्ली में ट्राफिक ज्यादा है तो कभी टाइवर्ट यहां कर सकते हैं कुछ फ्लाइट यहां से कुलेंगी कुछ दिल्ली से कुलेंगी मिस इन टॉटलिटी इदर की लोगों के लिए दोनों अप्शन तो फ्रेंड्स अभी जस्ट टोल प्लजा आने वाला है यह अबुना एक्सप्रेस वे पर तो अभी जस्ट अपने 360 सॉट्स देखा कैसा लगा आप कॉमेंट करेंगे जरूर बताइएगा फ्रेंड से मैं एक बर्टिंग यूटुबर हूँ वीर कि बनाता हूं इसपेसलिए बनाता हूं वाइक के, कार्ज, के और कुछ, डि आइवाइज के तो आप अगर वीडियो देख रहे ना तो वीडियो अगर पसंद है तो लाइक जरूर करें और शेयर जरूर करें और लास्ट में जाते आते सब्सक्राइब भी कर लिजिए सब्सक्राइब करने से मोटिवेशन बहुत ही मिलता है जो डैट इस तरह के वीडियो जैसे मैं बना रहा हूँ और जैसे मेरे चैनल पए में आगे भी बना पाऊंगा तो चलिए आज का पहला टोल प्लाजा जहांपे टोल प्रे करना है वह सामने है यह कॉर्ण यह थे पैला टोल प्लाजा पहला किया हमें तो पुरा युमुना क्रॉस करना है तो एक ही टोल रहेगा तो चलिए फ्रेंट टोल कटवाते हैं यह बाइक्स की लाइन लगी हुई है यार यह तो पहली बार देख रहा हूं मैं कि एक लिए ने क्यों खुला है बाइक के इन्होंने अट लिस्ट दू खुल देना चाहिए चलिए फ्रेंट अभी आहां लाइन लगी है तो पहले टोल कटवा लेते हैं फिर अबसे मिलता है और जैसा मैंने बताया था दोसो पांची है टोल सब्सक्राइब को देखी एक्सप्रेस पर चलने और हिलमेट नहीं लगाए है तो दूसो पांच का टोल है तो जली फ्रेंट्स आगे पढ़ता है हिलमेट नहीं लगाए है तो बहुत तेज चलाती ही गारी सब भाईसाइब सर्माग है तो नहीं देखा कि कैमरा भी है और हिलमेट भी है और वह हिलमेट लगाए नहीं थे जस्ट पीछे लफ साइड में एक सीवा धाबा है है जो लोग कभी बस से दिल्ली से लखनो ट्रेवल किये हैं या दिल्ली से इस रूट में कहीं भी गये हैं उनको पता होगामेक्सिमम बसे वहां भी डुकती हैं रात के डिनर के लिए दिन के लिए मैं भी लास्ट टाइन जब बस से आए तो वहां पर रुका था तो वही चुलिए आगे जगा देखे के तो डुकते हैं तुदर के लिए फिर अपने सफर में आगे पढ़ेंगे तो फ्रेंड्स हमने भी 131 किलोमीटर कवर कर लिया है यमुना एक्सप्रेस वे पर और लगभग 42 किलोमीटर के बाद हम आगरा वाइपास होते हुए आगरा लगणू एक्सप्रेस वे पर निकलेंगे कुझे इसा फील हो रहा है कि सुबह में जस्ट मैं ब्रेक्फास करके निकला था हलके भूख फील हो रही है तो पैने देखा है पबलिक कर्मिनेंसे जहां बने हैं आपको टोल पला जाए के आस पास कि वहां पर तो रिस्टोरेंट से सब हैं बाकी मैंने बीच में भी देखा है इस चली मैं आपको आगे दिखाता हूँ मैंने देखा है जैसे साइड में को रेस्टोरेंट है तो इस में रोड से रास्ता नहीं है लेकिन यह जो फेंसिंग किया हूँ है ना इस वायर को ब्रिक करके लोग आते जाते हैं और दूब भी पूरी खिली हुई है लेकिन जब आपको दूब अच्छी लगने लगे ना तो आप समझ जाओ कि ठंडी आ गई है चली है मैं थर्ड टोर प्लजा पर आगया हूँ और तेज क्लिमेटर कुछ बचा है आप टोकन दिखाते हैं अपर चलते हैं अगे अलीजे भी टोकन चिक्करा के फिर यह लास्ट है इसके बद एक और है लास्ट है यह मुना एक्सप्रेश में पर लास्ट टोल पला जाहिए इसके बद नहीं में लिगा हमनों को तो चलिए सिग्नल ग्रीन यहर वीगो चलिए आगे पब्लिक अन्विनियंस है यहां पर तुरा वेट रुक जाते हैं और देखते हैं चाय वह मिलता है तो पीते हैं यह देखके मुझे बहुत मजा आया चलिए आगरा सीधे स्टेट है कानपूर गोलगता भी स्टेट है एंड ताजमहल भी स्टेट है नाइस बसे अगरा इस नोन फोर ताजमहल एंड पुरानी सहर की गलियां यह सब तो चलिए अगली अगला टूर आगरा का करेंगे इस विकेंड पर ही करते हैं और कार से करते हैं और फ्रेंड समय जाना है लखनो की तरफ तो में रास्ता ले रहे हैं कानपूर और आगरा के लिए आपको यह नीचे से जाना होगा चलिए 165 किलो मिटर पर हम है और गोप्रो हैंग हो गया था तो मैं जैस्ट बैटे निकाल के फिर से लगाया और गोप्रो इस बैक और अगें गोप्रो इस नहों बैक ओंडूटी कि देखिया है हमें जाना है स्ट्रेट थोड़ी सी रोड खड़ाब है आप रहे हैं और चलिए अमना के बाद हम इनर डिंग रोड में जा रहे हैं आग रहके तो और अठ्रीटी भी हमारे विल्कम कर रहे हैं साइन बूट पर लिखाया वेलकम टू आगरा इनर इनर इंग रोड चलिए हम आगरा इनर इंग रोड के टूल प्लजा पर जा रहे हैं मैं आपका इंफोर्मेशन के लिए बताना चाहूंगा कि इस टूल प्लजा पर बाइकर्स के लिए कोई टूल नहीं है करते हैं कुछ चाय वह मिल रहा है कि नहीं है हाई यह मैं खो जाता है शुरी कुछ शॉप्स हैं यहां पर तरह रुपते हैं चाय पीता है अब यह को देखे देख को मुस्कुरा रहे हैं चलिए उनके पास ही चलते हैं यहां पर मनें चयपी चय बिस्गिट खाया मेरा फ्यूडे अब यहां से निगलते हैं टी आंगे घटिया को थांक्यू बोल किफिट यह थेंडिया थांक्यू यह थांक्यू हाँ हाँ ठीक है चलिए वापस से बाइक से आगे निकलते हैं अपने मजिल के तरफ चलिए फ्रेंट्स अब जल्दी से आगरा लखनु एक्स्प्रेसवे पर इन होते हैं और अपना सफर को जारी रखते हैं और बस आगे सारे 800 मिंटर से हम लखनु आगरा लखनु एक्स्प्रेसवे पर इन हो जाएंगे और इस एक्सप्रेसवे पर हमें 300 km चलना है तो आगरा लखनु एक्सप्रेसवे पर पहला टोल आ रहा है यार में जो स्ट्रीट प्लाइट्स लगिए ना इसके डिजाइन से तम इन्फ्लेंस हो गया हूँ पर आप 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 समय को तीन सो पचीस रुपे आइगे सोना चाहिए यहां पर आप पर इंची नहीं थी तो मुझे अच्छा नहीं थी तो टूटी रही है बड़ लेकिन अपको बीच बीच में कहीं अनीवें है इस पर देखता हूं इसका ले यह बीस किलो में चलाया है मै कर दें हुए है तो आगरा लगनाव पे पहला टोल प्लाजा के बाद मैं हम आगे बढ़ चुके हैं तो लीज 325 रुपे है और हम एक्स्परेश्वेइपे चाहओन कीलो मेटर आ गया है और मेरा मेरा बैक में लो फ्यूल का इंडिकेशन आ गया है यह देकिए 59 किलो मेटर है है अच्ट आगर अपनोय किलो मेटर जाएगा और मैंने रिफील कराइभ तब से 249 किलो मेटर हुआ है तो देखना परेगा अगला एक जिड्डू 76 किलोमेटर पर है वो उस पे अगर कुछ पिट्रॉल के बारे में डिसकस नहीं हुआ तो मुझे एक्सप्रेस्वे से नीचे उतर के जाना परेगा और जो पास में पिट्रॉल पमभगा पिट्रॉल बहाना होगा मेरे इस आप से 50 किलोमेटर तक तो मैं जा सकता हूँ अराम से अभी कि एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इंफोर्मेशन कि यमुना एक्सप्रेस्वे खतम होने के बाद आपको आता है अगरा इनर रिंग रोड उसके बाद लखनौ अगरा एक्सप्रेस्वे है ना तो लखनौ अगरा पर हमने लगभग 66-67 किलोमेटर चल लिया है और 20 किलोमेट अगरे हुआ देखा है आप 18 किलोमेटरिन अट्रीन और 10 बाया महीं लुए ना 10 लुआ भी पीट्रॉल लुआ पूमटेर चाहिज्वा करों पने लिए है और यहांं सब्सक्रीमा फॉधे चाहें 20 कीलोमेटरि यहां बता रहा है Еще हो से है तो 66 और घटी तो जहां पी और चा आपई घ्यूसे लिख गाँ अब आगा देखते हैं मिलता है तो मुझे लग पग 82-85 किलो मेट्र तख पिट्रोल मेला तो मैं निचे गटा हूआ कामोर है तो मैं अभी इक्सपेससए नीचे आया हूँ पिट्रोल बढ़ाकर फिर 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 इन होंगा लखना हो अगर एक्स प्रेस्वेश पर तो भाई ने बताया कि 20 रुपे का को इंटी चार्ज लगेगा बस कोई बात नहीं पिट्रों भाड़ना इंपॉटेंट है एक डॉट पर आ गया है और यह बिंग भी कर गाया कि एबाउट तो भी इंटी वह जूट नहीं है वहां से इन होंगे अधर में ठीक है ने बताओ अगरेख एक्सप्रेश्वेश पर पाट्वल पम भी नहीं है उसक्ट प्र नहीं अऊपर एदे लगार इस चैक्राला कॉट्झी तो कैमेरा कैमेरा है तुम बाइक का वीडियो बनाते है ना कि तुब्या ओपर है नहीं बिट्टोल पॉंप कहा पर ए तरुकिना कितना सब्सक्राइब गजल आधाल दिए टूर टूर्ट टूरो टूरो टूर्टब टूरो टुज़ा है है मतलब सब्सक्राइब तो आजुके है इस पर हाँ इसके बाद सब्सक्राइब बॉप अज़िए फ्रेंट्स डिफिल करा लिए कंप्रीट नहीं कि अज़िए पीन होगे मिलता है अपसे रिफियूल करने के बाद मैंने चाय पी लिया और वापा से जाता है एक्सप्रेस्वे में इंटर होता है एक्सप्रेस्वे मेरी इंट्री चार्ज भी सुरू पर लगे यह कुछ बताये थे हैं तब एक्सप्रेस्वे मेरी इंट्री हो गए अब चलिए लगनों कि इतना फटाक से जलता है फ्रेंड सही बता हूं तो इतना मजा रहना में क्या होता हूं 110-115 पर आराम से क्रूज कर रहा हूं अपनी बाइक पर डॉमिनार वो रहनेड मार बाइक पर कोई इशू ही नहीं है मुझे लगता है अगर डुएल डिस्क हो बाइक में डूल चैनल एबी एस हो और 120 पर आराम से प्रूज कर रहा हूं तो इससे अधा कुछ नहीं चाहिए इंडिया के रोट्स पे तो बोक्स लगा लिया हूं को साड़ा कप्रे सारे कप्रे और सारे यूज कि जो समाने सब उसमें आगए बाकि नाविगेशन के लिए अच्छा उप्सन दिया ही है यहां पर चार्जिंग पॉइंट भी है मुझे पुरा उमीद है कि आप लोग भी वीडियो को बहुत हैं यह वीडियो मैं कल डालूंगा और फ्रेंड वहां जो मैंने चाय पिया था आपको आप राही ने रोट के बाद उन्होंने दम सही बोला था कि सो किलो मेटर के बाद आपको पिट्रॉल मुलेगा और देखिए एक सो एक किलो मीटर पे यह इंडियन वाइल का पिट्रॉल बंप है और शायद अगर मैं यहा पिट्रॉल आपकी कार या आपकी बाइक में होना चाहिए यह इंपॉर्टेंट टिक अभी होगा जिस जो इस वीडियो साब को मिलेगा धुर्फरेंड्स आप आगे सामने प्रयां प्रयाग राज और चुत्रकूट के लिए कत है वह सामने एक रूड जारी ओपर से वह बूंदेलखन्द एक्स्प्रेस्वे है तो लगनौ आग्रा एक्स्प्रेस्वे से बीच से आप मतलब इनकेस आपको जाना हो पूंदेल ख वेलकम तू पुंडेल खंड एक्स्प्रेस्वेर करेक्टिविटी ओफ रोड तु इतनी अच्छे हो गई है कि मैं क्या बताओ आपको अभी सेडिया को विडियो लब कर दिया जाएगा और हीर वी गो वान टू त्री फॉर फाइब सिक्स सेवन एट नाइन टेन और हमने बुल्डेन खंड एक्स्प्रेस्वेर के नीचे से पार हो लिया और एक छोटा सा ब्रेक फिर से लेते हैं दोलों पैर में दर्द हो गया है दो मिनटे स्ट्रेच करते हैं फ्री चलते हैं आप यह बात एड्मिट करेंगे कि बाइक चलाते वह व्लॉगिंग करना असान काम नहीं है बहुत डिफिकल्ड गाम है इसके रिवार्ड यह होता है कि आप लोग लाइक करते हो शेयर करते हो सब्स्राइब करते हो तो बहुत कॉमेंट करके जरूब बताया है और अब ही हमें इस एक्सप्रेस वे पे 125 किलोमेटर रोड रुकना है और उसके बात से वही 35 किलोमेटर लग बग आवर डेस्टेनेशन इस वार सिस्टी किलोमेटर अवे फ्रॉम हो चुकी है आप देखिए यह बोच साइट जो स्ट्रीट लाइट से हैं यह आपको ऐसा नहीं लग रहा है कि आप टनल में जा रहे हो जो उपर से उपन है यार इतना अच्छा कंस्ट्रक्शन है ना कि मैं क्या बताऊ आपको मुझे बहुत पसंद आए इसलिए में बार बार जब यह दिख रहा है ना मुझे ऐसा तो मैं वीडियो किलो मिटर है और उमीद करते हैं कि दो खंटे से कम में ही पहुच जाएंगे और फ्रेंड्स मैं आपको भी दिखाने वाला हूँ इमर्जेंसी एर स्ट्रिप जो बना है आपर और हम आ चुके हैं एर स्ट्रिप पर इससे बनाया गया है इमर्जेंसी में फाइटर एर क्राफ्ट और हो सकती तो पैसेंजर प्लेन को भी आईकेस लैंडिंग हो सकती है य कि अ कि अ कि मुझे एक ही डाउट है कि यह जो बीच में डिवाइड़ पर जो रखे हैं यह बड़े-बड़े कंक्रीट के स्लैप्स इमर्जेंसी टाइम में इसको हटाया कैसे जाएगा अगर फ्रेंड्स आपको बताओ तो आपको कॉमेंट करके बताएगा कैसे हटाएगे अगर जैसे भी मसीन से भी एक एक कोहट आते तो बहुत टाइम लगएगा पता नहीं इतना टाइम रहे का गी नहीं अपने पास हमारा लखनू का जो टूल प्लाजर लास्ट है आएमिन अगरा लखनू अगरा एक्स्प्रेस्वे का जो लास्ट पॉइंट है वो अभी यहा हिना सुचबूड बड़े हो गाएं की आस पता नहीं क्या हो रहा है में हर जगा ने एक बशह भी हुग भाब और उपक्षे भय एक कमल शेंचार कार्ण के फट अगे बढ़न नहीं हंगा है है सट क्यों क्यों हो और तो अबर मिक टाइम तो हैं टैर फट मैं आपको पताता हूँ मेरे चैनल वैपको वीडियोज मिल जाएंगे इनकेस आपकी कार में नहीं है अगर आपने कार इसे दो दी एक दो साल में खरीती होगी और टॉप या उसे से केंड टॉप वैरिंट लिये होंगे तो इसमें हो गई आपके हैं लास्ट टॉल पे यह फाइनल टॉल इसके बाद पुछ आट-दस किलोमेटर जाने के बाद लखनों सिटी सुरू हो जाएगा लेकिन अभी टॉल यह टॉल क्रॉस करने के बाद हम एकस्परेश वास एक्जित होंगे फेर ट्रांस्पोर्ट नगर जो लखनों कि लोग है उनको बता होगा फिर ट्रांस्पोर्ट नगर होते हुए फिर सहीध पथ हुते हुए गोंति नगर जाएंगे अपने ररस इंहें परे सो yeast बैट्री नहीं बसती है इसके गोपरो की तो मैं वीडियो बाद में कंक्लूड या मैं वीडियो अगर मुझे लो बैट्री का वर्निंग मिलेगी तुम्हें वीडियो उसमें कंक्लूड कर दूँगा आप भू समझ जाएगेगा इनल टॉल पे आ चुके हैं और बस ही नहीं देंगे भईया को और एक जिट हो जाएगे तो चलिए तोल क्रॉस करके अब यहां से टोल रोड दस किलो मेटर और है और दस किलो मेंटर के बाद हम सिटी में बुच जाएंगे और फेंट्स जैसा मैंने बता है गोप्रो की बैटरी कम है इसलिए मुझे वीडियो यहां पर एंड करना परेगा आप समझ सकते हैं मैं सुबा से ही वीडियो बना रहा हूँ अच्छली मैंने दो बैटरी रखी है गोप्रो की तो एक तो पुरी खतम हो गई है और यह भी लास्ट पे है पांच पर्स इंट बचिए तो मैं कर पाऊंगा वीडियो इसलिए मैं अभी कर पाऊंगा इट मेंस मैं फाइनल देस्टिनेशन दकापो नहीं दिखा पाऊंगा लेकिन जो लोग लखनव से होंगे जो लोग दिली लखनु कभी आये होंगे उनको तो पताए होगा कि इस टोल प्लाजा के बाद बाकी जो वे है आप इस वे से आप दस किलोमेटर चलना है सोरी फिर 10 किलूमेंटर केबाद आपको सिंगारनगर एक आएगा वहाँ पे एक बड़ा सा गेट है सिंगारनगर वहां से हम राइट ले लेंगे क्योंकि जब हम आये थे तो वहां से लिफ्ट लिये थे सिंगारनगर से राइट लेने के बाद हम ट्रांस्पोर्ट नगर पहुचेंगे, ट्रांस्पोर्ट नगर से लेफ्ट लेके हम सहीत पत पे चड़ जाएंगे, और फिर सहीत पत से तो लखनुवा लोगो सबको पता ही है कि गोमती नगर हमारा डेस्टेनेशन है तो हम कैसे जाते हैं और एक सेलेशन देना चाहूँगा मैं फ्रेंट्स जो लोग दिल्ली से लखनुवा आते हैं जो और जिनको आपको गोरखपूर बिहार सेट जाना होता है तो इनकेस आपको पटना जाना है तो भी आप तो प्रुवांचर ले लोगे लेकिन आप यही रूट फॉलो करना आप अब इदर आओ आओ आप डैरेक्ली लोकेशन डाल दो सहीत पत का तो सहीत पत से फायदा होगा कि आपको भीड कम मिलेगी अगर आपने गलती से गूगल ने आपको सीटे से गुशा दिया अकर तो फिर आपको बहुत देर होगी चलिए उसके लिए मैं एक पुरा ही वीडि पसंद आया होगा आज का अगर पसंद आया है तो भाई लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब किजिए। Vidio को सेयर कीजिये तो जैसी मैं पहले बताया था आपके वीडियो सेयर करने से लीक इसे चैनल को सब्सक्राइब करने से बहुत ही ह mirकation मिलता है fines motivation के के कारणने धर तो तो चली एिए फ्रेंट्स आपका बहुत बहुत दन्नेवाद घ्रहने के लिए और आप आप अच्छे उंगे और चली वीडियो मिलते हैं कियां और अपना अच्छे सी द्यान रखें आप कえー